दोस्तों नमस्कार और आप देख रहें न्यूज पकेट न्यूज पकेट में आपका स्वागत है मसहूर एंकर सुदर्शन न्यूज चैनल के सुरेश चहाकणे ने एक अपने ट्वीटर हैंडल पे दो तिन दिन पहले बातें लिखी थी उसको लेकर क्या कुछ कासी के लोग देखते हैं और हमारे साथ हैं वरिष्ट अधिवक्ता इस तरीके से सुदर्शन न्यूज चैनल के एंकर ने ट्वीटर हैंडल पे इस तरीके भासा जो लिखे हैं उसको लेकर आप क्या कहेंगे देखें मैं ससांग सेकर्ट्रिपाटी अधिवक्ता हूं और भारतियंता पार्टी लीगल सिल्का छेतरी से हुजब हो इस इसमें जो सुरेश चौहान जी ने जो सुदर्शन न्यूज के संपादक हैं उनकी हम लोग बड़ी इजद करते हैं वो बड़ा काम कर रहे हैं लेक आकरांताओं के द्वारा हमारे ही परिवार के हमारी ही भाईयों बहनों के उपर जिस प्रकार से अत्याचार किये गए थे और उस अत्याचार से किसी भी वज़े से उस अत्याचार के दबाव में उस उसके प्रिसर में जिस प्रकार से अगर कुछ लोगों ने अपने दलने की वज़ा से उसको कैसे कम किया जाए उसको कैसे उस खाई को पाटा जाए इस दिसा में परंपुजी सरसंग चालग मोहन भागवाजी ने भी बयान दिया था कि भारत भूमी पर रहने वाले सभी को हम हिंदू मानते हैं क्योंकि वह उन्हीं सनातन सभ्यता के प्रतीक र परिष्टियां ऐसी थी कि जब आकरांता आते थे लूटते थे घर दर दुवार लूट लेते थे घरों को जला देते थे कुएं अपवित्र कर देते थे जलस्रोत अपवित्र कर देते थे महिलाओं के साथ बलादकार करते थे उनके कपड़े जला देते थे और वह उन जिन परिष्टियों में रहती थी उन परिष्टियों में जीने के लिए अगर हमारे भाईयों ने अपने मत अपने पंथ को बदला या पूजा पद्धती बदली तो हम लोग उस पर प्रयास कर रहे हैं कि उनके साथ हमारे जो जो पिछले आजादी के 70 सालों में जो बर्प पिछल सरकारों ने जमादी थी हम उन बर्प को गलाने का प्रयास कर रहे हैं और पुना एक नया सवेरा बनाने का प्रयास कर रहे हैं इसलिए हमको लगता है कि इन परिश्चितियों में इस तरह की के टूइट्स अगर आएंगे तो समाज में अच्छा संदेश नहीं देंगे हम लोग इसका समर्थन नहीं करते हैं अक्तर देखा जाता है को विवादित बयान देते हैं हिंदु मुस्लिम को लेकर और एक टीवी चैनल पर एंकर भी हैं क्या कुछ लगता है कि आने वाले समय में इस तरकिक एंकरों को समाचार टीवी चैनल से दूर होना चाहिए नहीं देखे वैसे सुरेश शवहान जी मुझे नहीं लगता कि बहुत बार इस तरह के विवादित बयान देते हैं लेकिन इस बार उन्होंने जो बयान दिया है उस बयान का हम लोग समर्थन नहीं करते हैं और निश्चित तोर पर जब आप एक आप लोगतंत्र के चौथे संब्ब के रूप में समाज के सामने होते हैं तो आपका दाएरा ऐसा होना चाहिए जिससे कि समाज में वहयमनत्यता ना फैले समाज समाज में दूरिया न बढ़ें समाज में खाई लो एक दूसरे के बीच में न पैदा हो और इस तरह के बयानों को समर्थल नहीं करते हैं तो आप ससांक सेखर त्रिपाठी जी को सुन रहे थे और यह अपनी बातें उन एंकरों को और जो सुदरसाज निव चैनल के एंकर है सुदरसाज निव चैनल के जो एंकर है सुरेश सी अक्सर कहीं न कहीं बीवादों के घेरे में रद हैं सुदरसाज निव चैनल के सुद्रेश चाहाकणे ने जिस तरीके से ट्वीट कर हलचल मचा दिया है और उसी परपस से सिधे तोर पे ससंक सेखर त्रिपाठी का जो बय इसको लेकर आपके कुछ कहाएंगे सुरेश चाहांकड़े को लेकर देखिए सुरेश चाहांकड़े ने जो कहा है उनके नफरती सोच का वो परिड़ाम है क्योंकि वो मेडिया में भी सिर्फ नफरत खैलाने का काम करते हैं धर्म विशेष के लोगों के पृति जो उद्ग हिंदुतु का चोला ओड़े चाहें एंकर हों पार्टी के अनुसंगिक संगठन हो भारतिय जंता पार्टी के वो सब सनातन के बिरुद्ध काम करते हैं सनातन सजभाव की बात करता है वसुद्धय कुटुम्वकम की बात करता है देव परदया करों की बात करता है वहीं अबस्था धर्म पूजा पद्धती उपासना इन में हमको नहीं पढ़ना चाहिए वह उनका निजी मामला है और समान जैसे सनातन संविधान वैसे ही कॉंग्रेस ये मानती है कि सबके प्रति समान भाव रखिए और समान से उनके पूजा पद्धतियों को देखिए हमको नहीं अधय कई हम किसी की प्रति ऐसी अभधादृ करें तो और स्के प्रति जो बदर कोश्ट के पतारा काम कर रहे हैं किぎ तो इससे साफ जाहिर होता है कि उनको यह लगता है कि जो वो एंकर महोदय नफरत टीवी पे फैलाते रहते हैं वह अच्छा काम मतलब क्या है नफरत फैलाना और बीजीपी का एजंडा एक यह सत्यापित हो जाता है मैं यह कहना चाहता हूं कि बीजेपी एक एजंडे पे तो यह है कि नफरत फैलाने का समर्थन करती है दूस नकी बात और कर्म यह Step लूभिनल्य वह कहना कुछ है और करना कुछ है एक पुरानी कहावत है मुख मेराम बगल में चूरी तो जो संग कर भाचपा को दोरृ संगयों क्यव्यों से यह ऐसा है मुख से तो राम-डे कहते हैं लेकिन बगल में चूरी रखते हैं कब गला हो गया है और मानने लगे हैं कि सनातन से और हिंदु हर्भ से राम से लेना देना नहीं जो कि जमीन खरीदने में 2 करोड की जमीन 18 Alberta करद सकते हो राम के भकत हो भी नहीं सकते क्योंकि लो तो राम के लिए 2 अगर हैं तो वह सोकशते हैं कि रुपन और जोड़ कें चार रुपए दान कर दें लेकिन यह लोग क्या करते हैं कि अच्छा दो रुपए की जमीन है 16 करोण मुझे दे देना 18 करोण में हम रजिस्ट्री करा देते हैं जो राम भक्तों ने सेकड़ों हजारों करोड रुपए जनम किये हैं उससे हम आपको 16 करोड ज्यादा दिलवा देंगे तो यह मामला है तो इनका राम से कोई मतलब नहीं है हिंदुत्त से नहीं मतलब है मानवता से कोई मतलब नहीं है और यह नफरत फैलाने वाले लोगों के साथ ही है भाजपा और ऐसे नफरती एंकर जो है वह एक ही ठाले के छट्टे बढ़ते हैं तो आप यह बैवावति पाठी जी को सुन रहे थे तो क्राउंड जीरो सी लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर इसके अलावा रोज की ताजा ख़ब्रों के लिए हमारे यूट्यूब चानल को तुरन सब्सक्राइब करें